Hi students, welcome to GATE Academy. कैसे हैं आप लोग? इस लेक्चर में हम लोग Transmission Line Parameter देखने वाले हैं, जिसमें आर, एल और सी होता है। ठीक है, ये गेट में कभी-कभी टू मार्क्स का भी पूछता है, जनरली वन मार्क्स का पूछा जाता है, वन मार्क का पूछा जाता है ना। तो ये सब चीज आपको देखना जरूरी है, बहुत बेसिक तरीके से समझना जरूरी है। इंटरव्यू के पर्पज से भी ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत बार पूछ देते हैं इंटरव्यू में भी इससे भी रिलेटेड चीज। ठीक है, जैसे स्किन इफेक्ट क्या होता है, रेसिस्टेंस एसी का ज्यादा होता है, डीसी का ज्यादा होता है, ये सब चीज करेक्ट है। तो सब कुछ हम लोग देखने वाले हैं बहुत बेसिक तरीके से। हम चीजों को थोड़ा सिंपल रखने की कोशिश करेंगे, और क्योंकि ये क्रैश कोर्स है और उतना डेरिवेशन सब जरूरत भी नहीं होता है, लेकिन जहां पे हम लोगों को, अ, जहां पे हमको ये लगेगा कि डेरिवेशन करने की जरूरत है या जहां पे रिक्वायर्ड है आप लोगों के लिए, है ना, वहां पे हम करेंगे। जहां पे नहीं जरूरत होगा डेरिवेशन की वहां पे नहीं करेंगे। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम। तो अगर Transmission Line ट्रांसमिशन सिस्टम को देखें तो ट्रांसमिशन सिस्टम कुछ इस टाइप का होता है। ठीक है, ट्रांसमिशन सिस्टम कुछ इस टाइप का होता है। ये जनरेटर हो गया। ठीक है, क्या क्या नाम होता है सब कुछ का वो हम आपको बताएंगे अभी, बस एक मिनट देख लो, पहले डायग्राम हमको बनाने दो। ये तो ट्रांसफार्मर है, ये तो जानते होंगे आप लोग। ठीक है, फिर उसके बाद ठीक है, एक मिनट, एक मिनट बस होल्ड करिए, समझ जाएंगे आप लोग सब कुछ। ऐसा ही है, ये क्या क्या मतलब हर पार्ट के बारे में हम आपको बता रहे हैं। देखो यहाँ पे क्या चीज है, सब कुछ समझ में आ जाएगा, सब बढ़िया से देखना है ना। हम डायरेक्ट आपको फॉर्मूला भी बता सकते थे, लेकिन ये सब प्रैक्टिकली जरूरी होता है। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं bus duct. This is bus duct. Generator से यहाँ पे स्टेप अप ट्रांसफार्मर तक कनेक्टेड होगा। फिर इसको हम लोग बोलते हैं आइसोलेटर। बीच में और भी कुछ होता है, उसके लिए जरूरत नहीं है आपको अभी इतना। ये आइसोलेटर, ठीक है, ये है सर्किट ब्रेकर, ये है circuit breaker, this is circuit breaker and this is CT. ठीक है, this is bus bar, bus bar, और ये सब है ट्रांसमिशन लाइन, ये सब है ट्रांसमिशन लाइन, करेक्ट है। तो देखो यहाँ पे कौन कौन सा कंडक्टर किस किस चीज का रहता है, वो चीज समझना बहुत जरूरी है, किस टाइप का रहता है। तो ये जो बस डक्ट जो होगा ना, बस डक्ट होगा ये हॉलो कंडक्टर, बस डक्ट होगा हॉलो कंडक्टर, और जनरली ये कॉपर का रहता है, बस डक्ट जनरली कॉपर का रहेगा, ठीक है। और ये सर्किट ब्रेकर और, अ, जो, अ, करंट ट्रांसफार्मर है सीटी, ये किस चीज का रहेगा? तो सर्किट ब्रेकर और सीटी रहेगा ये सॉलिड कंडक्टर, ठीक है, सॉलिड कंडक्टर, मतलब यहाँ पे कनेक्शन ये सॉलिड कंडक्टर करेगा, करेक्ट है। फिर आइसोलेटर जो है, ठीक है, ये आइसोलेटर भी हॉलो कंडक्टर रहेगा, आइसोलेटर भी हॉलो कंडक्टर, ठीक है। और ये जो अब ये जो बस बार है, ठीक है, बस बार अगर देखें, ये ट्रांसमिशन लाइन अगर आप देखिएगा तो ट्रांसमिशन लाइन ACSR, ठीक है, ACSR, करेक्ट है, ACSR, इन सब के बारे में डिटेल में हम लोग देखेंगे। मतलब इसका जो कनेक्शन होगा वो हॉलो सॉलिड कंडक्टर से होगा, इसका जो कनेक्शन होगा हॉलो कंडक्टर से होगा, ठीक है। तो ये सब चीज हम लोग को डिटेल में तो बाद में देखेंगे ही, लेकिन अभी जो रिक्वायर्ड है वो चीज हम आपको बताना चाह रहे हैं, ठीक है, कहां कहां क्या क्या चीज होता है। तो अब अगर हम लोग देखें, अब अगर हम लोग देखेंगे तो ये अलग-अलग टाइप का कंडक्टर है, हॉलो है, सॉलिड है, ACSR है। तो ACSR के बारे में हम लोग को देखना होता है, जनरली Transmission Line कंडक्टर के बारे में देखना होता है। ये जो अभी हम लोग देख रहे हैं वो Transmission Line Parameter है, है कि नहीं? तो Transmission Line Parameter के बारे में हम लोग को देखना है, इसीलिए हम लोग को बस ACSR कंडक्टर तक, अ, लिमिट रखना है अपने आप को, ठीक है। बाकी इधर इत-, इतना नहीं देखेंगे, जहां पे जिस, जो जरूरत लगेगा वो चीज हम आपको बताएंगे। तो देखो ACSR कंडक्टर क्या होता है, ACSR कंडक्टर क्या होता है, ACSR कंडक्टर क्या होता है, इसका अगर फुल फॉर्म हम लोग देखें तो ACSR conductor is aluminium conductor, aluminium conductor and steel re-, reinforced, ठीक है, स्टील रीइंफोर्स्ड। स्टील हम लोग क्यों लगाते हैं? तो स्टील लगाते हैं कि मैकेनिकल स्ट्रेंथ ज्यादा रहे, ठीक है, वो ज्यादा मैकेनिकल स्ट्रेंथ रहे, ज्यादा सॉलिड, मतलब है ना, स्ट्रेंथ उसका ज्यादा रहे, बेसिकली ये चीज है, ठीक है। For mechanical strength, for mechanical strength steel, ये सब भी चीज एक आध नंबर में पूछ दिया जाता है, तो स्टील हम लोग प्रोवाइड करते हैं मैकेनिकल स्ट्रेंथ के लिए। अब ACSR क्या होता है, ACSR का क्यों यूज करते हैं, ये भी चीज जरा आप देख लीजिए, आपके लिए, अ, फायदा करेगा आपको, ठीक है। तो ये क्या होता है, ACSR के बारे में देखते हैं क्या होता है ये, ठीक है। ACSR दो टाइप का होता है, एक होता है ACSR और दूसरा होता है एक्सपेंडेड ACSR, ठीक है। तो ACSR क्या है, ये कुछ इस टाइप का है, एक दो इस टाइप का है ना। सपोज करो ये यहाँ पे पहला first, this is one, this is two, this is three, this is four, this is five, this is six, this is seven, है ना। तो ये जो ए, ये ACSR कंडक्टर है, ये टोटल मिला के ये क्या हो गया, ये सारा ये ACSR कंडक्टर है पूरा। ये जो कंडक्टर जाएगा ये पूरा, इसको हम लोग ACSR बोलेंगे, करेक्ट है।
अब अगर आप एक चीज यहाँ पे नोटिस करेंगे कि यहाँ पे नंबर ऑफ कंडक्टर अगर देखेंगे तो सेवन है, ठीक है, नंबर ऑफ स्ट्रैंड उसको हम लोग बोलते हैं, नंबर ऑफ स्ट्रैंड, ठीक है, तो नंबर ऑफ स्ट्रैंड सेवन है। तो एक किसी एक पर्टिकुलर फिक्स्ड रूल से यहाँ पे नंबर ऑफ स्ट्रैंड हम लोग, अ, डिजाइन करते हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ स्ट्रैंड का अगर फॉर्मूला देखेंगे, ये सब चीज थोड़ा सा प्रैक्टिकल हम आपको बता रहे हैं, तो नंबर ऑफ स्ट्रैंड का फॉर्मूला देखेंगे तो three x square minus three x plus one होता है, जहां पे x is layer number, correct है, x is layer number. तो जैसे यहाँ पे x equal to one put करें हम लोग, x equal to one put करें, अगर x equal to one put करें तो नंबर ऑफ स्ट्रैंड हम लोग को कितना लगेगा, एक। तो एक, एक हमारे पास ACSR में बस एक ही कंडक्टर चाहिए, करेक्ट है। सिमिलरली अगर x इक्वल टू हम लोग टू पुट करें, जैसा कि इस केस में हम लोग किए हैं, एक लेयर दूसरा लेयर, ठीक है, तो जैसा कि इस केस में हम लोग किए हैं, तो यहाँ पे n इज इक्वल टू यहाँ पे कितना होना चाहिए, n इज इक्वल टू यहाँ पे देखेंगे कैलकुलेट करेंगे तो सेवन आएगा, ठीक है, जैसा कि आप ये देख चुके हैं। सिमिलरली अगर x इज इक्वल टू थ्री देखेंगे तो n is equal to nineteen रहेगा, करेक्ट है, समझ रहे हो ये चीज। तो ACSR कंडक्टर से क्या फायदा होता है, क्या चीज होता है, ये आपको समझ में आ जाएगा। अभी थोड़ा सबसे पहला बात तो आप ये देख लीजिए, यहाँ पे स्टील रीएनफोर्स है तो ये ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है, ठीक है। सैग इसमें ज्यादा नहीं होगा। जैसे सैग क्या होता है, जैसे ट्रांसमिशन लाइन के बीच में अगर देखेंगे कंडक्टर तो वो थोड़ा लटका हुआ होता है ना, उसी को हम लोग सैग बोलते हैं। तो अगर सॉलिड है, ज्यादा स्ट्रॉन्ग मतलब स्ट्रेंथ है, तो वो सैग भी कम रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहला तो ये चीज देख चुके हैं। और भी इसका बहुत फायदा होता है, वो धीरे धीरे आप लोग समझ जाएंगे, ठीक है। ACSR ये हो गया। तो देखो यहाँ पे एक तो यहाँ पे एक चीज हम और भी आपको बता दे रहे हैं, एक हो गया ACSR वन थ्री, एक सेकेंड, एक ऐसे लिख लो, ऐसे, अ, कंफ्यूजन होता है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और वन एक और रहेगा यहाँ पे सेवन। तो ये हो गया ACSR, ठीक है। एक दूसरा होता है एक्सपेंडेड ACSR, तो वो क्या होता है और दोनों में क्या हम लोग यूज करेंगे वो भी चीज आपको अभी समझ में आ जाएगा। दूसरा होता है एक्सपेंडेड ACSR, ठीक है। इसमें भी देखिए ये one two three four five six seven, one is ACSR and another is expanded ACSR, ठीक है। तो दोनों में से क्या अच्छा रहेगा वो चीज हम बता रहे हैं आपको। This is ACSR and this is expanded ACSR, expanded ACSR।
आप अगर देखें तो इसमें क्या करते हैं, ये जो पेपर, अ, जो इंसुलेटर आता है ना, वो हम दो कंडक्टर के बीच में, दो स्ट्रैंड के बीच में रख देते हैं, ठीक है। तो इसका ओवरऑल रेडियस अगर देखेंगे तो ये इंक्रीज हो गया, ओवरऑल रेडियस इसका इंक्रीज हो गया, ठीक है। अगर इन दोनों में कंपेयर करें तो रेडियस आपको ज्यादा किसमें दिख रहा है, इसमें ज्यादा दिख रहा है। तो रेडियस इंक्रीज होने से क्या होता है तो वो देखिए आगे हम लोग पढ़ेंगे, इसी लेक्चर सबका चीज है इंडक्टर, इंडक्टेंस क्या कल कैसे होगा। तो इंडक्टेंस का फॉर्मूला हम लोग देखेंगे तो two into ten to the power minus seven L N D by, मतलब ऐ-, ऐसे लिखो point seven seven eight eight R, correct है। यहाँ पे भी same inductance is equal to two into ten to the power minus seven L N D divided by point seven seven eight eight R, correct है। तो अगर आप नोटिस करेंगे तो इसको आप एक काम करो, इसको एल वन ले लो, इसको एल टू ले लो। तो अगर आप देखेंगे तो रेडियस इसमें ज्यादा किसमें आपको दिख रहा है, तो रेडियस ज्यादा तो इस, इसमें, इस केस में दिख रहा है, तो इसमें रेडियस यहाँ पे इंक्रीज हो गया है ना। तो जब यहाँ पे रेडियस इंक्रीज हो गया तो इसका मतलब इंडक्टेंस यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, इस लाइन का इंडक्टेंस कम हो जाएगा, ठीक है। तो जब इस लाइन का इंडक्टेंस यहाँ पे कम हो जाएगा, इस लाइन का इंडक्टेंस कम हो जाएगा, तो जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है ना two pi F into L, तो जब इंडक्टेंस कम हो जाएगा तो इंडक्टिव रिएक्टेंस भी कम हो जाएगा, और जब इंडक्टिव रिएक्टेंस कम हो जाएगा तो जो पावर ट्रांसफर्ड है, जो कि अभी देख चुके हैं हम लोग, स्टेबिलिटी जस्ट अभी खत्म किए हैं, है ना, तो पावर ट्रांसफर्ड जो है वो कितना रहेगा, तो वो पावर ट्रांसफर्ड अगर देखें तो आपको पता होगा ये चीज, E F V T by X sine delta, एक सोर्स जनरेटर इंडक्टेंस और फिर एक लोड लगा हुआ है टर्मिनल पे, तो उसके केस में ऐसा पावर ट्रांसफर होता है। तो जब एक्स यहाँ पे कम हो गया तो इसका मतलब पावर ट्रांसफर तो इंक्रीज हो गया ना, मतलब यहाँ पे स्टेबिलिटी भी इंक्रीज हो गया, करेक्ट है। तो एक्सपेंडेड एसीएसआर लगाने से ये फायदा होता है। और एक्सपेंडेड एसीएसआर कैसे लगाते हैं हम लोग, कैसे बनाते हैं, तो स्टैंड है ना, जैसे एक लेयर है, पहला लेयर दूसरा लेयर, दोनों लेयर के बीच में एक पेपर इंसुलेशन डाल दो आप, ठीक है, तो लेंथ ज्यादा मतलब रेडियस ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो ये समझ गए। तो एक्सपेंडेड एसीएसआर का यूज जनरली करते हैं हम लोग, ठीक है। एक टेक्निकल नाम और भी होता है, कंडक्टर सबका टेक्निकल नाम और भी होता है, वो भी चीज हम आपको बता दें। तो क्या होता है टेक्निकल नाम, वो भी देखो। एक होता है पैंथर, ठीक है, पैंथर, इसका यूज हम लोग कहां से कहां तक करते हैं, तो 30 kilo volt to 132 kilo volt, correct है। सिमिलरली एक होता है जेब्रा, जेब्रा का यूज हम लोग टे-, टेक्निकल नाम है, है ना, ये जेब्रा का यूज हम लोग कहां पे करते हैं, तो 132 kilo volt to 220 kilo volt. ये सब चीज याद रखेंगे ना आप तो अच्छा रहेगा, प्रैक्टिकलिटी से थोड़ा सा रिलेट करो आप। और तीसरा होता है मूस, ये क्या होता है, ग्रेटर देन 220 किलो वोल्ट के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सब बेसिक था कंडक्टर के बारे में, और भी चीज सब तो अभी जब फुल कोर्स देखेंगे तो आपको हम बताएंगे, अदरवाइज गेट के लिए ये सफिशियंट है। इसी में से प्रैक्टिकल अगर आप कहीं इंटरव्यू में जाते हैं तो आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया आपको, है ना। अब Transmission Line Parameter अगर हम लोग देखें तो Transmission Line Parameter नॉर्मली अगर देखोगे तो तीन टाइप का होगा, है ना, R, L, C and G भी होता है, है ना, कंडक्टेंस, लेकिन वो रेसिस्टेंस में ही आ जाएगा ना। तो आर, एल एंड सी, ठीक है। तो Transmission Line Parameter अगर हम लोग देखें, Transmission Line Parameter, तो Transmission Line Parameter अगर हम लोग देखेंगे तो Transmission Line Parameter तीन होता है, आर, एल एंड सी, और जी भी होता है, तो इसको अलग से पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, है कि नहीं। तो आर, एल एंड सी, इन तीनों पे हम लोग फोकस करना है। और अगर देखें आपसे ये पूछे कि इन तीनों में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है, ठीक है, तो इन तीनों में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा होना चाहिए, तो आप देखिए शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में हम आर को इग्नोर करते थे, अ, शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में ही हम लोग सी को भी बहुत बार इग्नोर किए हैं, इग्नोर किए, बता, पता है आपको सी शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में इग्नोर्ड रहता है, ठीक है। इंडक्टेंस को, एल को कभी इग्नोर नहीं किए, ठीक है। तो inductance is the most important, uh, Transmission Line Parameter, इसीलिए most of the question inductance पे ही पूछता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम लोगों को रेसिस्टेंस देखना है, इसमें आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग रेसिस्टेंस देखेंगे। रेसिस्टेंस सबसे पहला चीज है रेसिस्टेंस। तो रेसिस्टेंस में तो, अ, बहुत ज्यादा आप जानते भी हो गए ऐसे, अदरवाइज अगर रेसिस्टेंस देखेंगे ना तो दो टाइप का हमारे पास सिग्नल है, है ना, एक एसी और दूसरा डीसी, है कि नहीं, one is AC, second is DC, है ना। तो आपको हम एक चीज बताएं, दोनों केस में रेसिस्टेंस अलग-अलग हो जाएगा। एसी का रेसिस्टेंस और डीसी का रेसिस्टेंस, मतलब एक वायर है, है ना, इसमें आप एसी फ्लो करवाइए और डीसी फ्लो करवाइए, है ना, तो जो करंट वेवफॉर्म को जो, अ, रेसिस्टेंस ऑफर होगा ना, दोनों केस में अलग-अलग होगा, ठीक है। कैसे क्या होता है तो ये भी चीज हम आपको बताएंगे, ठीक है, ये भी चीज हम आपको बताएंगे। तो रेसिस्टेंस का अगर जनरल फॉर्मूला देखें तो रो एल बाय ए होता है, है कि नहीं, ये ओम है, रेसिस्टेंस का यूनिट ओम, तो resistance is equal to rho L by A. अब रो क्या होता है, रेसिस्टिविटी, प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल होता है, ठीक है। अब इसमें अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछ, पूछा ना, तो हम गेट को एनालिसिस किए ना, गेट के पेपर को, तो बहुत बार ऐसा होता है ना कि लेंथ को डबल कर दें, लेंथ को ट्रिपल कर दें, एरिया को डबल कर दें, एरिया को ट्रिपल कर दें, cross sectional area, this is cross sectional area, ठीक है। तो फिर रेसिस्टेंस पे क्या असर होगा, ठीक है, आपसे समझ गया मेरा क्वेश्चन। पूछेगा लेंथ को आप डबल कर दो, लेंथ को ट्रिपल कर दो, तो रेसिस्टेंस क्या होगा।
एरिया को डबल कर दो, एरिया को ट्रिपल कर दो तो रेसिस्टेंस क्या होगा। तो इन एनी कंडीशन आपको एक चीज याद रखना है कि इन जनरल हम लोग वॉल्यूम को कांस्टेंट रखते हैं। इन जनरल वॉल्यूम कांस्टेंट होगा। जैसे ये है, ये है कंडक्टर है, इसको खींच दो आप, ठीक है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट होगा, एरिया कम हो जाएगा, लेंथ ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इन एनी कंडीशन आप ये याद रखिएगा, volume is assumed to be constant, volume is assumed to be constant. इस पे एक एग्जांपल करते हैं तो आपको समझ में आएगा। Volume is assumed to be constant, correct है, volume is assumed to be constant. जैसे कि अगर हम आपसे एक क्वेश्चन पूछें, if length, length of the line is increased by, if length of the line is, if length of the line is increased by 2 times, length of the line is increased by 2 times, resistance क्या होगा, कितने टाइम से रिड्यूस होगा, इंक्रीज होगा, क्या होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या करना है, वॉल्यूम को आपको कांस्टेंट रखना है, कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, जस्ट वॉल्यूम कांस्टेंट होगा। तो देखो A one into L one should be equal to A two into L two होना चाहिए, है कि नहीं। A one into L one should be equal to L two into A, मतलब A two into L two होना चाहिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एल टू जो है, एल टू यहाँ पे क्या है, length of the line is increase by 2 times, ठीक है, तो टू एल वन हो जाएगा, ठीक है, टू एल वन हो जाएगा। तो इसका मतलब ए टू यहाँ पे कितना रहेगा, ए टू यहाँ पे कितना रहेगा, A one L one divided by two L one, है कि नहीं। तो L one L one cancel, ये कितना रहेगा, A one by two, A one by two रहेगा, A two is equal to A one by two. तो अब अगर रेसिस्टेंस देखें, are to देखें, तो rho L two by A two होना चाहिए, है कि नहीं। तो इसका मतलब रो एल टू यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, 2 कर दिया ना, एल टू को 2 कर दिया, और एरिया यहाँ पे क्या हो गया, ए वन बाई टू हो गया, मतलब ये क्या रहेगा, 4 into rho L one by A one, है ना, 4 into rho L one by L one, मतलब रेसिस्टेंस क्या हो गया, 4 टाइम्स इंक्रीज हो गया, ठीक है। रेसिस्टेंस क्या हो गया, 4 टाइम्स इंक्रीज हो गया। तो ये चीज याद रखना, ऐसे याद रखना तो अच्छा रहेगा। कभी आपसे ये पूछ दे कि लेंथ को नहीं, मतलब जो है ना, अगर क्रॉस सेक्शनल एरिया को डबल कर दे, हाफ कर दे तो क्या होगा, तो आप लोग डायरेक्ट याद रखिएगा ये वाला concept, volume is assumed to be constant, ठीक है। तो ये चीज याद रखना। अब इसमें एक टर्म आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, अ, स्किन इफेक्ट, ठीक है। उससे आपको और भी चीज समझ में आएगा। ये देखो, ये याद रखना है, एक सिंपल सा स्टेप हम आपको बताएं, हम ऐसे भी आपको बता सकते थे कि डायरेक्ट एल इंटू एल करो, इंटू एल करो, तो एल स्क्वायर में वॉल्यूम हो गया, ठीक है। सिमिलरली आप ऐसे करो, इंटू ए इंटू ए, तो मतलब आप ऐसे भी कर सकते हैं, रो एल बाय ए है ना, तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, rho L into L divided by, uh, A into L, मतलब rho L square divided by volume. आप ऐसे भी कर सकते थे, volume is assume, assume to be constant, आप ऐसे भी कर सकते थे। सिमिलरली आप ऐसे भी कर सकते थे, रो एल बाय ए है ना, तो इसी को आप कैसे लिख सकते हैं, रो एल ए से ऊपर नीचे आप मल्टीप्लाई कर दो, तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, रो वॉल्यूम बाय, अ, एक मिनट, रो ए, ये ए इंटू ए है ना, तो ये ए इंटू ए, तो ये ए स्क्वायर हो गया, करेक्ट है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन ठीक है, या तो वैसे करो या फिर ऐसे करो, किसी मेथड से करो तो आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस पे क्वेश्चन पूछा है, बहुत इजी है, ऐसे टेंथ ट्वेल्थ का ही चीज है, लेकिन क्वेश्चन पूछा है इस पे। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट हम आपको इसमें बता रहे हैं एसी रेसिस्टेंस, ये सब सपोज करो डीसी का। अब एसी रेसिस्टेंस में सबसे पहले हम लोग देखेंगे स्किन इफेक्ट, ठीक है। स्किन इफेक्ट, स्किन इफेक्ट क्या होता है, इसको हम दो मेथड से एक्सप्लेन कर सकते हैं आपको, लेकिन क्योंकि क्रैश कोर्स है तो बॉन्डेशन होता है, अदरवाइज हम आपको, आपको यहां से भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, रिक्वायर्ड नहीं है, है ना, बहुत ज्यादा डिटेल में जाने का रिक्वायरमेंट नहीं है यहाँ पे। तो देखो अभी स्किन इफेक्ट क्या हो सकता है। आप जो कंडक्टर देखे, एसी एसआर कंडक्टर जो हम लोग देखे हैं, एसी एसआर कंडक्टर कैसा था, एसी एसआर कंडक्टर अगर हम लोग देखें तो एसी एसआर कंडक्टर, ये एसी एसआर कंडक्टर है ना, ए वन, ये कैसा कंडक्टर बना, ठीक है, ये एसी एसआर कंडक्टर है। तो सपोज करो this is one, this is two, three, four, five, six, seven, ये एसी एसआर कंडक्टर है, करेक्ट है। अगर आप एक चीज नोटिस करें, अगर आप एक, इसको हम थोड़ा सा सिंपल रखने की कोशिश करें जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। इसको हम एडी करंट इफेक्ट से भी हम आपको बता सकते हैं, लेकिन वो फालतू में आपको ज्यादा, अ, सोचना पड़ेगा। बेटर ये है कि जो अभी हम बता रहे हैं इसको समझो, है ना, और वो बाकी सब और भी डिटेल में हम लोग फुल कोर्स में देखेंगे, ठीक है। आपको स्किन इफेक्ट समझना है, ये इंपॉर्टेंट है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट ये, ये है, आप एक चीज यहाँ पे नोटिस करो, फ्लक्स लिंकेज यहाँ पे सबसे ज्यादा कहाँ पे होगा। फ्लक्स लिंकेज अगर हम लोग देखें कि इन मतलब जो इनर में वन आपको फर्स्ट दिख रहा है वहां पे ज्यादा फ्लक्स लिंकेज होगा, या टू या थ्री या फोर या फाइव आउटर पे होगा सबसे ज्यादा फ्लक्स लिंकेज। तो देखो वन जो है, वन क्या है, वन दोनों के इन्फ्लुएंस में, हर तरफ से, अ, सारे कंडक्टर के इन्फ्लुएंस में है वन, है ना। तो वन जो है ना सारे कंडक्टर के इन्फ्लुएंस में, करेक्ट है, और सेम इक्वल अमाउंट में, ठीक है। वन जो है ना जैसे two three four five six seven equal distance है सबका सेंटर से, ठीक है। तो फ्लक्स लिंकेज यहाँ पे वन पे ऑब्वियसली कुछ है, सपोज करो कुछ है, है ना, कुछ है फ्लक्स लिंकेज वन पे, लेमडा वन। अब अगर देखिए थ्री, थ्री का आप देखें तो थ्री पे क्या होगा, थ्री पे यहाँ पे फोर से कुछ डिस्टेंस है, टू से कुछ डिस्टेंस है, लेकिन सिक्स से तो डिस्टेंस ज्यादा हो गया ना, तो सिक्स का जो इन्फ्लुएंस होगा थ्री पे तो वो कम होगा, है कि नहीं। तो कुल मिला के अगर देखें तो आउटर कंडक्टर से, आउटर स्ट्रैंड से फ्लक्स लिंकेज इनर पे तो ज्यादा है ना। कहने का मतलब आप ये बोल सकते हो यहाँ पे कि सेंटर से फ्लक्स लिंकेज जैसे जैसे डिस्टेंस पे जाते जाएँगे तो वैसे वैसे फ्लक्स लिंकेज कम होते जाएगा, है ना। एकदम सिंपल करके हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो फ्लक्स लिंकेज जब कम होते जाएगा, दिस इज फ्लक्स लिंकेज, है ना, and this is x is distance from the centre, distance from the centre, ठीक है। तो जब डिस्टेंस कम होते जाएगा तो अब यहां मतलब डिस्टेंस के साथ फ्लक्स लिंकेज अगर कम होते जाएगा तो अब आप यहां पे ये देखिए कि सेंटर पे अगर देखें तो एट द सेंटर, ठीक है, एट द सेंटर अगर हम लोग देखें तो फ्लक्स लिंकेज ज्यादा है, तो इंडक्टेंस का वैल्यू क्या होता है, flux linkage divided by current. तो अगर फ्लक्स लिंकेज ज्यादा है तो इसका मतलब इंडक्टेंस ज्यादा होगा, है ना। और जब इंडक्टेंस यहाँ पे ज्यादा होगा, जब यहाँ पे इंडक्टेंस ज्यादा होगा तो एक्सएल क्या होता है, two pi F into L. तो जब इंडक्टेंस ज्यादा है तो एक्सएल भी ज्यादा होगा, एक्सएल भी ज्यादा होगा। और जब एक्सएल ज्यादा होगा तो अगर आईपीएच अगर देखें तो वीपीएच बाय एक्सएल, है ना, वीपीएच बाय एक्सएल या कोई भी वोल्टेज आप ले सकते हैं यहाँ पे, VPH by XL, V by XL suppose करो, ठीक है। तो जब एक्सएल यहाँ पे ज्यादा है तो इसका मतलब करंट यहाँ पे तो कम आएगा ना। कहने का मतलब अगर सेंटर पे हम लोग देखें, centre of the conductor, IPH से बेटर है कि हम लोग यहाँ पे क्या लिखें, सेंटर ही लिखें, आईसी लिखें। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि जब यहाँ पे एक्सएल सेंटर पे ज्यादा है, सेंटर पे फ्लक्स लिंकेज क्योंकि सबसे ज्यादा है तो इसीलिए सेंटर पे क्योंकि फ्लक्स लिंकेज सबसे ज्यादा है इसीलिए सेंटर पे करंट सबसे कम होगा, ठीक है। और इसका मतलब ये हुआ क्योंकि सेंटर पे करंट सबसे कम है, कम है करंट, तो करंट मैक्सिमम कहां पे फ्लो होता, मतलब हो रहा होगा, सेंटर से दूर ही फ्लो हो रहा होगा ना, सेंटर से दूर ही फ्लो हो रहा होगा, मतलब स्किन पे ही फ्लो हो रहा होगा। तो इसी को हम लोग बोलते हैं स्किन इफेक्ट। मतलब करंट अगर आप देखिए, इसको और भी अच्छे से आप समझिए, इसको और भी अच्छे से समझिए आप। अगर सपोज करो ये हमारे पास कंडक्टर है, करेक्ट है, ये हमारे पास कंडक्टर है, तो मैक्सिमम करंट जो रहेगा ना वो सेंटर पे नहीं रहेगा। सेंटर से जैसे जैसे दूर सरफेस की तरफ हम लोग फ्लो, मतलब सरफेस की तरफ हम लोग जाते जाएँगे तो करंट जो है इंक्रीज होते जाएगा, ठीक है। तो सपोज करो आप यहाँ पे ये सपोज करिए कि हमारे पास ये, ये आर वन रेडियस है, ठीक है, ये आर वन रेडियस है, और फिर उसके बाद यहाँ पे ये कुछ आर टू रेडियस है यहाँ पे, ठीक है, ये आर टू रेडियस है। तो मैक्सिमम करंट जो फ्लो होगा ना, मैक्सिमम करंट फ्लो होगा आर वन रेडियस मतलब सेंटर के आसपास आप मान लो कुछ, ठीक है। मैक्सिमम करंट कहां पे फ्लो होगा, तो मैक्सिमम करंट फ्लो होगा आर वन और are to के बीच में, इसके बीच में मैक्सिमम करंट फ्लो होगा, ठीक है, मैक्सिमम करंट फ्लो होगा इसके बीच में।
ठीक है, एसी की बात कर रहे हैं हम लोग, है ना, ये एसी की बात कर रहे हैं। तो जब मैक्सिमम करंट यहाँ पे फ्लो होगा इस सेंटर और मतलब R1 और R2 के बीच में, तो करंट के लिए अवेलेबल एरिया कौन सा है? करंट के लिए अगर अवेलेबल एरिया हम लोग देखें तो कितना है, pi R two square minus R one square, है ना, pi R two square minus R one square. तो जब अवेलेबल एरिया यहाँ पे इतना है, तो अगर रेसिस्टेंस हम लोग एसी के केस में देखें, ये एसी हम लोग कर रहे हैं ना, skin effect is defined for AC. DC के केस में क्यों नहीं होता ये भी आपको समझ में आ जाएगा अभी। तो आर ए सी हो गया, तो रो एल बाय यहाँ पे क्या हो जाएगा, pi R two square minus R one square हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं। तो इस केस में एसी ये रहा, स्किन इफेक्ट है एसी के केस में, रेसिस्टेंस यहाँ पे ये रहा, ठीक है, रेसिस्टेंस यहाँ पे ये रहा। अगर हम लोग देखें डीसी के केस में, तो डीसी के केस में क्या होता है ना, अगर सपोज करो ये R2 है, R2 radius है, तो करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, ठीक है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। अभी आपको समझ में आएगा ये, है ना, ये एसी का केस है और ये क्या है, ये डीसी का केस है। तो करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो एरिया अगर हम लोग देखें यहाँ पे, तो पाई आर टू स्क्वायर हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। एरिया तो पाई आर टू स्क्वायर, क्योंकि करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो अगर आर डी सी यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो क्या होगा, rho L by pi R two square हो जाएगा यहाँ पे। तो आप अगर देखें तो इन दोनों में से आपको ज्यादा कौन सा दिख रहा है, ठीक है, तो हमेशा ये चीज याद रखिएगा, इन दोनों में से एसी आर एसी ही तो ज्यादा दिख रहा है ना आपको। तो इसका मतलब यहाँ पे हम लोग ये बोल सकते हैं कि R A C is greater than R D C. क्यों? तो due to skin effect, due to skin effect, due to skin effect, ठीक है, ड्यू टू स्किन इफेक्ट, इस चीज को याद रखना। प्रैक्टिकली अगर देखा जाए, जनरली अलग-अलग बुक में तो अलग-अलग ऐसे लिखा रहता है, लेकिन on an average R A C जो होता है 1.4 टू 1.6 आर डी सी होता है, ठीक है, नॉर्मली। इस चीज को भी ध्यान में रखिएगा आप लोग, है ना। तो स्किन इफेक्ट ये हुआ। अब जैसे डीसी यूसी के लिए क्यों नहीं होता, इसको भी थोड़ा आपको अगर देखना है डिटेल में, तो एक टर्म हम लोग पढ़ते हैं स्किन डेप्थ, ठीक है, स्किन डेप्थ, ठीक है, तो वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। देखो स्किन इफेक्ट आ गया समझ में, अब है स्किन डेप्थ, ठीक है, स्किन डेप्थ। तो स्किन डेप्थ क्या होता है, स्किन डेप्थ क्या होता है, देखो सपोज करो आप, सपोज करिए आप कि ये कोई कंडक्टर है, ठीक है, तो इस पे करंट कुछ आए जा रहा है, है ना, इस पे करंट, सरफेस पे करंट आए जा रहा है, ठीक है। अब स्किन डेप्थ क्या होगा, उसके लिए आपको एक मिनट वेट करना पड़ेगा, एक मिनट आपको वेट करना पड़ेगा। ये इस यहाँ पे करंट आए है सपोज करो, और इस सरफेस पे करंट है आई बाय ई, है ना, तो सरफेस से ये जो डिस्टेंस होगा इसको हम लोग बोलते हैं स्किन डेप्थ, मतलब distance from the surface of the conductor where current falls to I by E, where I is current flowing at the surface of the conductor, that distance is called skin depth. Correct है? ये थोड़ा सा ईएमएफटी का हम यूज करें, ईएमएफटी के यूज से हम आपको बता रहे हैं, है ना। तो इसको हम लोग स्किन डेप्थ बोलते हैं। तो स्किन डेप्थ अगर हम लोग देखें तो skin depth is inversely proportional to frequency, conductivity, है कि नहीं? Skin depth inversely proportional to frequency and conductivity होता है। ये आपको डिटेल में नहीं देखना, बस आप इसको जो देखिए, जो हम बता रहे हैं इसको देखो आप। तो अब यहाँ पे ऐसा है कि जब skin depth inversely proportional to frequency है, अंडर रूट फ्रीक्वेंसी है, और आप ये बताओ स्किन डेप्थ अगर ज्यादा होगा तो क्या स्किन इफेक्ट ज्यादा होगा? नहीं। आप ऐसे समझो, अगर स्किन डेप्थ ज्यादा होगा, अगर स्किन डेप्थ ज्यादा होगा मतलब ये जो करंट ज्यादा सेंटर की तरफ रहेगा ना, अगर करंट ज्यादा सेंटर की तरफ रहेगा तो स्किन इफेक्ट क्या रहेगा? कम रहेगा। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि skin depth is inversely proportional to skin effect, है ना। Skin depth is inversely proportional to skin effect, मतलब हम यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं कि skin effect is directly proportional to under root of frequency, है कि नहीं? तो मतलब फॉर डीसी अगर देखें, बहुत ज्यादा डिटेल में आपको थ्योरेटिकली में अभी तो नहीं जाना है क्रैश कोर्स में। अब अगर देखेंगे, अगर skin effect is directly proportional to under under root of frequency, तो फॉर डीसी अगर हम लोग देखें तो फॉर डीसी फ्रीक्वेंसी कितना होता है? Zero. For DC frequency is zero, that means skin effect क्या होगा डीसी के लिए? स्किन इफेक्ट यहाँ पे डीसी के लिए जीरो होगा, है ना। तो skin effect for DC is zero, hence current is uniformly distributed, hence current is, hence current is, hence current is uniformly distributed in case of DC, hence current is uniformly distributed in case of DC, in case of DC, ठीक है। याद रखना ये सब चीज इंपॉर्टेंट होगा, इंटरव्यू सब में आप लोगों से ये सब चीज पूछा जा सकता है, ठीक है। अब अगर हम देखें तो रेसिस्टेंस में इतना ही है, रेसिस्टेंस में रो एल बाय ए और यही सब है, इसके अलावा और क्या हो सकता है, ठीक है। अब अगर हम लोग देखें और रेसिस्टेंस जैसे कंडक्टर है उसमें तो सेमी कंडक्टर और बाकी सब चीज लगाएँगे नहीं ना, तो हम लोग को बस कंडक्टर का रेसिस्टेंस देखना था तो उतना ही होता है, ठीक है। अब अगर हम लोग देखें कि, अ, रेसिस्टेंस के अलावा और क्या टर्म था, इंडक्टेंस। तो inductance calculation is the most important, uh, calculation होगा Transmission Line Parameter में, तो ये आपको देखना बहुत जरूरी है, बहुत अच्छे से समझना जरूरी है, ठीक है। तो अब है इंडक्टेंस कैलकुलेशन, इंडक्टेंस कैलकुलेशन।
इंडक्टेंस कैलकुलेशंस। देखो इंडक्टेंस कैलकुलेशन क्या है। अभी आप देखें कि हमारे पास अगर एक कोई कंडक्टर है, आप समझो इसको, हम समझा, समझा रहे हैं आपको। ये कंडक्टर है, अगर ये एसीएसआर कंडक्टर है, ठीक है, एसीएसआर कंडक्टर है, तो जब कोई कंडक्टर है तो इसका एक इंटरनल फ्लक्स भी होगा, एक एक्सटर्नल फ्लक्स भी होगा। देखो कहीं पे भी अगर इंडक्टेंस आपको निकालना है, देखो हम सब अच्छे से आपको बता रहे हैं, इंडक्टेंस इज इक्वल टू क्या होता है, फ्लक्स लिंकेज बाय करंट, है कि नहीं? Inductance is flux linkage by current. तो अगर फ्लक्स लिंकेज बाय करंट है तो आप देखो हम लोग को फ्लक्स लिंकेज कहीं पे डिराइव, अगर मान लो इसको डिराइव करना हो इंडक्टेंस को, तो सबसे पहले फ्लक्स लिंकेज हमको चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या लगाएँगे, तो सिंपल सी बात है, देखो कैसे कैसे करते हैं हम लोग, है ना। H into D L is equal to I net, Ampere's law, है ना। तो यहाँ से हमारे पास H आ जाएगा, जब H आ जाएगा तो B भी आ जाएगा हमारे पास, mu naught mu R into H, correct है, mu naught mu R into H आ जाएगा, ठीक है। अब जब B आ गया तो हमारे पास फ्लक्स भी आ जाएगा, B डॉट A, है ना, फ्लक्स भी आ जाएगा। तो जब फ्लक्स आ जाएगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा, फ्लक्स लिंकेज भी आ जाएगा, एन इंटू फाइव इससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम, तो फ्लक्स लिंकेज भी आ जाएगा। तो जब फ्लक्स लिंकेज आ जाएगा तो हमारे पास इंडक्टेंस भी आ जाएगा, हमारे पास इंडक्टेंस भी आ जाएगा। तो जो भी इंडक्टेंस का डेरिवेशन होता है ना, बुक में देखे होंगे या कहीं पे भी, तो इसी स्टेप को फॉलो करते हैं हम लोग, ठीक है, सेम ही स्टेप होता है। तो इस स्टेप को अभी हम लोग को नहीं फॉलो करना है, हम लोगों को डायरेक्ट देखना है, है ना, और उसी से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ये स्टेप समझना ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन जो क्वेश्चन सॉल्व होगा जो अभी हम आपको बताएँगे उसी से आएगा, ठीक है। तो देखते हैं अभी हम, तो कंडक्टर में अगर देखें तो कंडक्टर में अगर देखेंगे आप तो कंडक्टर का क्या होगा, दो टाइप का फ्लक्स होगा कंडक्टर में। कंडक्टर में एक इंटरनल फ्लक्स भी होगा, है कि नहीं, और एक एक्सटर्नल फ्लक्स भी होगा। दो टाइप का फ्लक्स होगा, एक इंटरनल फ्लक्स भी, एक इंटरनल फ्लक्स भी, और दूसरा एक एक्सटर्नल फ्लक्स भी। दोनों तरफ internal flux as well as external flux होगा। तो कंडक्टर में देखें तो टोटल फ्लक्स, या देखो एक मिनट, फ्लक्स अगर देखें तो एक इंटरनल फ्लक्स भी होगा और एक एक्सटर्नल फ्लक्स भी होगा, है कि नहीं। तो इंटरनल फ्लक्स के वजह से अगर हम लोग देखें तो इंटरनल फ्लक्स की वजह से अगर हम लोग देखें तो क्या होना चाहिए, इंटरनल इंडक्टेंस। एक्सटर्नल फ्लक्स की वजह से देखें तो क्या होना चाहिए, एक्सटर्नल इंडक्टेंस, करेक्ट है। जैसे सपोज करो हमारे पास ये कंडक्टर है, हमारे पास ये कंडक्टर है, ठीक है, और हम लोगों को क्या बोल रहा है, सेंटर से इस डी डिस्टेंस पे एक सिंगल कंडक्टर की वजह से, है ना, सपोज करो इसका रेसिस्टेंस क्या है, आर है, इस सिंगल कंडक्टर की वजह से सेंटर से डी डिस्टेंस पे जो है ना इंडक्टेंस कितना होगा, है ना। अब या इसका फ्लक्स लिंकेज कितना होगा up to D distance total, समझ रहे हो मेरी बात? सिंगल कंडक्टर की हम बात कर रहे हैं ना, और सिंगल कंडक्टर से ही हम लोग इसका इंडक्टेंस भी निकाल लेंगे ऐसे करके, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगर फ्लक्स लिंकेज हम लोग देखें तो flux linkage due to internal as well as due to external. तो इंटरनल फ्लक्स लिंकेज की वजह से internal inductance, external flux linkage की वजह से एक्सटर्नल इंडक्टेंस, ठीक है। तो इसका मतलब इंटरनल इंडक्टेंस अगर आप देखेंगे, है ना, इंटरनल इंडक्टेंस अगर आप देखेंगे तो इंटरनल इंडक्टेंस क्या होगा, जो हम आपको बता रहे हैं ये याद रखना है, ठीक है। जो इस बार गेट का पेपर दे रहे हैं ना, जो हम आपको बता रहे हैं ये याद रखना है। मतलब अगर ऐसे देखा जाए तो ये एक्सटेंसिव प्रोग्राम में भी लोग इतना ही बताते हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में इसमें जाने की जरूरत भी नहीं होती है। तो अगर एल मतलब जो इंटरनल देखें तो L internal is equal to mu naught mu R by eight pi होता है, ठीक है, eight pi henry per metre. L external अगर आप देखेंगे, एल एक्सटर्नल अगर आप देखेंगे तो L external is equal to mu naught mu R by two pi L N D by R होता है, ठीक है, L N D by R होता है, करेक्ट है। अगर आप इसको mu naught is equal to क्या होता है, mu naught is equal to क्या होता है, mu naught is equal to four pi into ten to the power minus seven और mu R relative permeability is generally is one, ठीक है। तो अगर इसको हम लोग इस पे पुट करें तो ये यहाँ पे कितना रहेगा, एल इंटरनल अगर हम लोग देखेंगे तो एल इंटरनल यहाँ पे कितना रहेगा, तो four pi into ten to the power minus seven divided by eight pi, तो मतलब ये कितना रहा, one by two into ten to the power minus seven henry per metre. L internal ये आ गया। अब अगर एल एक्सटर्नल हम लोग देखें, अगर हम लोग एल एक्सटर्नल देखें तो एल एक्सटर्नल यहाँ पे कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, same four pi into ten to the power minus seven divided by two pi into ten to the मतलब sorry two pi into L N D by R henry per metre, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। तो टू पाई से टू पाई कैंसिल, तो एल एक्सटर्नल अगर हम लोग देखेंगे तो एल एक्सटर्नल कितना रहेगा, two into ten to the power minus seven L N D by R henry per metre है, है ना, हेनरी पर मीटर है, ये याद रखिएगा। यहाँ पे भी हेनरी पर मीटर आया। एक चीज अगर आप नोटिस करें, एक चीज अगर आप नोटिस करें तो एल इंटरनल या अगर देखो एक चीज, अब अब, अब यहाँ पे हम आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहे हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये देखो, यहाँ पे जो एल इंटरनल जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, एल इंटरनल जो यहाँ पे आपको दिख रहा है वो L internal independent of the radius है, ठीक है, L internal is independent of the radius, L internal is independent of the radius, याद रखना ये चीज, क्योंकि फ्लक्स डेंसिटी जो होता है ना वो लेंथ जैसे मतलब रेडियस से जैसे जैसे दूर जाते जाओगे तो बढ़ते जाएगा ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना। तो इसीलिए L internal is independent of radius of the conductor, इस चीज को याद रखिएगा, L internal is independent of the radius of the conductor. And for hollow conductor, hollow conductor, ठीक है, हॉलो मतलब एक सॉलिड और दूसरा हॉलो होता है, तो हॉलो कंडक्टर के लिए एल इंटरनल जो होगा ये क्या होगा, जीरो होगा। हॉलो कंडक्टर के लिए L internal is equal to zero, correct है। तो अब अगर हम लोग देखें एल, अगर देखें एक सिंगल वायर का, अभी हम लोग सिंगल वायर का ही देख रहे हैं, है ना, सिंगल वायर का ही देख रहे हैं, तो एल अगर देखें हम लोग तो L internal plus L external होना चाहिए, टोटल इंडक्टेंस, ठीक है, एक सिंगल कंडक्टर का। तो अब अगर हम लोग देखें तो ये कितना है, one by two into ten to the power minus seven plus two into ten to the power minus seven L N D by R, है ना, हेनरी पर मीटर है कि नहीं, हेनरी पर मीटर। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आप इसको एक काम करो, two into ten to the power minus seven one by four plus यहाँ पे कितना होगा, L N D by R होगा, L N D by R henry per metre, L N D by R henry per metre. तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, two into ten to the power minus seven L N E to the power one by four लिख सकते हैं ना, L N E to the power one by four plus L N D by R henry per metre हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं इसको, करेक्ट है। अब इसी में अगर हम लोग देखें तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, two into ten to the power minus seven L N D by R into E to the power minus one by four हम लोग लिख सकते हैं, है ना। यह डिनोमिनेटर में आ गया ना, ये डिनोमिनेटर में आ गया है ना, and this is equal to hand, मतलब this is henry per metre. तो मतलब inductance of single, single wire जो आया, इंडक्टेंस ऑफ सिंगल वायर जो आया, L, L is equal to two into ten to the power minus seven L N D by R dash, इसको हम लोग लिख सकते हैं ना, L N D by R dash and this is henry per metre, है ना। याद रखना ये चीज, यूनिट हेनरी पर मीटर है। अब अगर यहाँ पे देखेंगे आर डैश का जो वैल्यू होता है R into, uh, one R into E to the power minus one by four, तो ये कितना रहता है, point seven seven eight eight R, correct है। आर डैश ये रहता है। आर डैश क्या है, आप देखें एक चीज, एक चीज नोटिस किया आप, जो स्किन इफेक्ट में हम क्या पढ़े थे, जो फ्लक्स लिंकेज था सेंटर पे, अ, मैक्सिमम और फिर ऐसे ऐसे डिक्रीज होता था, अ, मतलब जो है ना फ्लक्स लिंकेज आप ये देखे हुए थे ना, अ, एसी एसआर कंडक्टर में, एसी एसआर कंडक्टर में फ्लक्स लिंकेज ये देखे हुए थे, ठीक है। अगर ये सेंटर है तो सेंटर से और ये रेडियस है, तो ये ऐसे करके डिक्रीज हो रहा था ना। और देखो फ्लक्स लिंकेज, ये आइडियल केस हम मान रहे हैं, ये आइडियल केस, केस मान रहे हैं, flux linkage with distance x यहाँ पे डिक्रीज हो रहा था, ठीक है। तो आप सपोज करो इस डिस्टेंस के बाद डिक्रीज हो गया, देखना आइडियली हम क्या बता रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट केस है ये। आप सपोज करो इस डिस्टेंस के बाद जीरो हो गया है ना, तो जो टोटल करंट है यहाँ पे। इसके बाद अगर देखें इस डिस्टेंस के बाद तो कोई इंडक्टेंस या कुछ ऑफर होगा ही नहीं ना, तो इसके बाद कोई फ्लक्स लिंकेज है ही नहीं। सपोज करो ये आर डैश है, तो आर डैश के बाद तो कोई फ्लक्स लिंकेज है ही नहीं, है ना, कोई फ्लक्स लिंकेज आर डैश के बाद नहीं है, up to radius R, up to radius R, है ना, आर डैश से आर रेडियस के बीच में कोई फ्लक्स लिंकेज नहीं है, तो इसका मतलब इंडक्टेंस भी नहीं है, आइडियल कंडीशन हम बोल रहे हैं। इसका मतलब टोटल करंट भी आर डैश से आर के बीच में फ्लो होगा ड्यू टू स्किन इफेक्ट, ठीक है। तो आर डैश क्या है? Distance from the centre where internal flux is assumed to exist, और इसी को हम लोग बोलते हैं G M R, geometric mean radius, है कि नहीं। इसके बारे में और आगे पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो आप इतना समझ गए, L is equal to two into ten to the power minus seven L N D by R dash, है ना, इस चीज को याद रखिएगा, L is equal to two into ten to the power minus seven L N D by R dash. इसी में आप देखो एक चीज और भी नोटिस करो, ये सिंगल कंडक्टर का है ना, ये फॉर सॉलिड कंडक्टर ये हो गया, फॉर सॉलिड कंडक्टर ये हो गया, फॉर सॉलिड कंडक्टर ये हो गया। हॉलो कंडक्टर के लिए क्या होना चाहिए? हॉलो कंडक्टर के लिए भी हम बता रहे हैं, for hollow conductor, for hollow conductor जो इंडक्टेंस होगा ना, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, हॉलो कंडक्टर इंडक्टेंस जो होगा ना, two into ten to the power minus seven L N D by R, ठीक है, हेनरी पर मीटर। नोटिस इन दोनों में क्या आपको डिफरेंस दिख रहा है? सॉलिड कंडक्टर में आर डैश था और ये हॉलो कंडक्टर में यहाँ पे आर है, याद रखना, ठीक है, हॉलो कंडक्टर में यहाँ पे आर है। तो ये आप देखें सिंगल वायर का इंडक्टेंस, ठीक है, क्या आया formula? Two into ten to the power minus seven into L N D by R dash, ठीक है, याद हो गया हेनरी पर मीटर में, ठीक है, बस इतना ही याद रखना है बस। अब उसके बाद कुछ नहीं है, एक तो ये एक, एक सिंगल कंडक्टर का भी पूछ सकता है गेट में, एक और भी है यहाँ पे, है ना, सिंगल कंडक्टर का फॉर्मूला आपको याद हो गया। अब यहाँ पे और भी हम आपको बता रहे हैं इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, अब आपको हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहे हैं जिससे और भी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। देखो ये चीज है कि अगर हमारे पास फ्लक्स लिंकेज कहीं पे पता चल गया, किसी कंडक्टर का कहीं पे फ्लक्स लिंकेज पता चल गया, तो इसका मतलब इंडक्टेंस भी हम लोग पता कर सकते हैं, flux linkage divided by I कर देंगे तो जस्ट इंडक्टेंस आ जाएगा, है कि नहीं। तो फ्लक्स लिंकेज ही तो पता करना मेन है हमारा काम, है कि नहीं। तो अगर फ्लक्स लिंकेज आपको पता चल जाएगा तो फिर कोई टेंशन ही नहीं है। तो देखो हम अभी आपको क्या बता रहे हैं, flux linkage of a conductor, flux linkage of a conductor, flux linkage of a conductor in a group of conductors, in a group of conductors, in a group of conductors, flux linkage of a conductor in a group of conductors क्या होगा, इसको समझो अच्छे से। उम्मीद मत करना कि पूरा हम डिराइव करेंगे, करेंगे लेकिन वो बाद में करेंगे, फुल कोर्स में, गेट के लिए अभी इतना जरूरत नहीं है। इसको देखो आप, सपोज करो हमारे पास ये ए कंडक्टर है, ये बी कंडक्टर है, ये सी कंडक्टर है और ये डी कंडक्टर है, ठीक है। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आप सपोज करो ये क्या है, डी ए बी है, ये क्या है, यहां से सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस ले लेते हैं, डी ए सी है और ये क्या है, डी ए डी है, करेक्ट है। और सारे का रेडियस आप सपोज करो आर है, सारे का रेडियस आर है, सारे का रेडियस आर है, अलग अलग भी हो सकता है, अदरवाइज अभी सारे का रेडियस आर समझो आप, आप है ना। अब अगर देखो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए आपसे पूछे, फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर आपसे पूछे, flux linkage of A, suppose करो ए का हमको इंडक्टेंस निकालना है, ठीक है। फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर देखें तो ये आ जाएगा, याद रखना तरीका समझना, two into ten to the power minus seven, two into ten to the power minus seven common है, I A into, I A into L N, I A into L N one by R dash. R dash क्या है, आर डैश जो पढ़े हुए थे अभी हम लोग, जो जी एम आर है ना, ए का बस है ना, G M R, R dash point seven seven eight eight R, ठीक है। तो ए का अगर फ्लक्स लिंकेज देख रहे हैं तो यहाँ पे वन बाय आर डैश लिखे। फिर उसके बाद I B L N one by A से बी का डिस्टेंस कितना है, डी ए बी, करेक्ट है, plus I C L N, A से सी का डिस्टेंस कितना है, D A C, plus I D L N one by D A D, correct. Flux linkage of A आ गया। और उसके बाद बस एक चीज और करना है, आ जाएगा इंडक्टेंस कहीं पे भी। तो अगर एक चीज और क्या करेंगे, देखो यहां पे सपोज करो करंट आई ए है, यहां पे सपोज करिए करंट क्या है, इसमें सपोज करो करंट आई ए है, इसमें सपोज करिए करंट आई बी है, इसमें सपोज करिए करंट आई सी है और इसमें सपोज करिए करंट आई डी है, है ना। तो in balance situation I A plus I B plus I C plus I D is equal to zero, ठीक है, इन बैलेंस सिचुएशन। अब इससे हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। कैसे होगा अभी देखिएगा। अभी आप उम्मीद है कि ये फॉर्मूला तो आपको याद हो गया, कुछ है ही नहीं। Two into ten to the power minus seven I A L N one by R dash, ठीक है। अगर एक हम लोग को फ्लक्स लिंकेज देखना है तो plus I B into L N, A से बी के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी ए बी। अगर C I C into L N one by A से सी का distance plus I D into L N one by D A से डी का डिस्टेंस है ना। तो इतना समझ गए। अगर इसका एप्लीकेशन हम लोग देख लें तो हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा सब कुछ, ठीक है। अगर इसका एप्लीकेशन देख लें तो इसका एप्लीकेशन हम लोग देखते हैं, इसका एप्लीकेशन देखते हैं हम लोग टू वायर सिस्टम, Two wire system, single phase two wire system है, सपोज करो single phase two wire system, इसमें हम लोग देखते हैं single phase two wire system, correct है। तो single phase two wire system suppose करो ये ए कंडक्टर है और ये क्या है, ये बी कंडक्टर है, ठीक है। ये ए कंडक्टर और ये बी कंडक्टर, आपको पता है हम किसकी बात कर रहे हैं। ये देखो जैसे सोर्स है इस टाइप का, ठीक है, और एक कंडक्टर ये है, दूसरा कंडक्टर ये है, और इधर कहीं पे सपोज करो लोड लगा हुआ है ना, ये कंडक्टर है और दूसरा कंडक्टर ऐसा है, एक कंडक्टर आउटगोइंग दूसरा कंडक्टर इनकमिंग। तो ये है, ये ए है सपोज करो और ये बी है सपोज करो, इस टाइप का सिचुएशन है, ठीक है। तो अगर इसमें सपोज करो आई ए करंट फ्लो हो रहा है, इसमें सपोज करो आई ए करंट फ्लो हो रहा है, और इसमें सपोज करिए आप आई बी करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आप सपोज करो सेंटर टू सेंटर हम लोग क्या ले लें, डिस्टेंस डी है ना, सेंटर टू सेंटर और आर रेडियस दोनों का सेम है, आर ही है, है ना, दोनों का सेम ही है, आर है। तो अगर हम लोगों को फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए देखना है, फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर हम लोग को देखना है, फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए, तो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए यहाँ पे कितना होना चाहिए, two into ten to the power minus seven, direct उसी फॉर्मूला पे जो अभी हम बता चुके हैं उसमें पुट करना है हम लोगों को। तो I A into L N one by R dash, I A into L N one by R dash plus I B into L N one by D, है ना। हेनरी पर मीटर अगर हम कहीं पे ना भी लिखे तो आप समझिएगा हेनरी पर मीटर है, करेक्ट है। तो ये हो गया। अब देखो, है ना, यही होगा ना जैसा अभी हम फॉर्मूला पे आपको बताया। तो अब अगर देखिए तो बैलेंस सिचुएशन में I A plus I B equal to zero होना चाहिए, I A equal to I B equal to zero होना चाहिए, I A plus I B equal to zero होना चाहिए। मतलब अगर हम देखें तो आई बी इक्वल टू क्या होगा, माइनस आई ए होना चाहिए, I B equal to minus I A होना चाहिए। तो I B equal to minus I A होना चाहिए। तो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर हम लोग देखें तो two into ten to the power minus seven, और ये क्या है, I A into L N one by R dash तो है ही, और फिर ये minus I A into L N क्या हो जाएगा, वन बाय आर, मतलब सॉरी वन बाय डी आ जाएगा। ये क्या रहेगा, हेनरी पर मीटर, करेक्ट है। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें इसको और भी करो एक्सपेंड, तो two into ten to the power minus seven I A into L N one by R dash तो है ही, तो माइनस माइनस प्लस करते हैं हम लोग, I A into L N D आ जाएगा, है कि नहीं। तो बस देखो कितना आसान हो गया। तो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर हम लोग देखें तो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए यहाँ पे कितना रहेगा, two into ten to the power minus seven I A into L N D by R dash henry per metre, D by R dash henry per metre, ठीक है। तो अगर फ्लक्स लिंकेज आ चुका है तो एल ए क्या आ जाएगा, flux linkage by I A, and this will become two into ten to the power minus seven L N D by R dash henry per metre, ठीक है। तो एल ए आ गया हमारे पास, ठीक है, एल ए आ चुका है हमारे पास। सिमिलरली एल बी भी हम लोग पता कर सकते हैं सेम ही स्टेप पे, तो एल बी भी पता कर सकते हैं। तो एल बी यहाँ पे कितना रहेगा, two into ten to the power minus seven L N D by R dash, ठीक है, डी बाय आर डैश ये आ जाएगा, ये भी हेनरी पर मीटर है कि नहीं। अब यहाँ पे नोटिस करना है आप, जो हमारे जो सर्किट है वो कुछ इस टाइप का यही था ना, ये यहाँ पे एल ए हो गया है ना, ये यहाँ पे रेसिस्टेंस और ये इसका क्या है, ये एल बी है, है ना। तो इसी को हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पूरे सिस्टम का अगर पूछे तो ये सीरीज में है ना, तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पे आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, मतलब अलग-अलग नहीं लिखने का, इसको आप डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं। ये क्या रहेगा, L A plus L B, ये रहेगा L A plus L B, है कि नहीं। तो ये समझ में आ गया कितना सिंपल चीज है ये, है ना। तो यही सब चीज आपको याद रखना है। अब अगर देखो, अगर थ्री, थ्री के सिस्टम में पूछे, अभी single phase two wire system था, ठीक है, single phase two wire system था, अगर इस टाइप का था, ठीक है। अगर हम लोग थ्री फेज में देखें तो अगर आप देखिए वो भी चीज हम आपको बता रहे हैं, वो भी चीज हम आपको बता रहे हैं, थ्री फेज के केस में देखें, अभी हम बंडलिंग और वो सब चीज नहीं बता रहे हैं, ठीक है, बंडलिंग सब अभी नहीं बता रहे हैं, ये चीज समझना आप। For three phase system, for three phase system अगर हम लोग देखें, सपोज करो इस टाइप का हमारे पास सिस्टम है, सपोज करिए हमारे पास जो सिस्टम है कुछ इस टाइप का है, ये ए है, ये सपोज करिए बी है और ये सपोज करिए सी है, है ना। इन सारे का रेडियस अगर देखें तो इसका भी रेडियस आर है, इसका भी रेडियस आर है, इसका भी रेडियस आर है, ठीक है। और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस सपोज करो डी है, कैपिटल डी, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है। मतलब हम लोग ये मान के चलते हैं कि डी जो है बहुत आर से ज्यादा है, इसलिए हम लोग इग्नोर भी कर, कर रहे हैं डी के कंपैरिजन में, मतलब जो है ना जैसे डी माइनस आर होना चाहिए, डी प्लस आर हो, तो वो सब चीज नहीं कर रहे हैं हम, है ना। तो देखो अब अगर फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए यहाँ पे देखें, सपोज करो ए का आपको इंडक्टेंस निकालना है, ठीक है, तो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर हम लोग देखें तो फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए यहाँ पे कितना होना चाहिए, flux linkage of A is two into ten to the power minus seven, same उसी फॉर्मूला पे जो हम आपको बताएँ, तो two into ten to the power minus seven I A L N one by R dash plus I B L N, यहाँ पे क्या होगा one by D plus I C L N one by D, है ना, हेनरी पर मीटर, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे देखें, है ना, सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, उसी सेम फॉर्मूला पे हम आपको बताए हुए हैं। फिर उसके बाद देखो बैलेंस सिचुएशन में क्या होगा, I A plus I B plus I C is equal to zero होना चाहिए, I A plus I, I B plus I C equal to zero होना चाहिए। तो इसका मतलब I B plus I C अगर हम लोग देखें तो माइनस आई ए हम लोग लिख सकते हैं, माइनस आई ए हम लोग लिख सकते हैं। मतलब यहाँ पे ऐसा है, फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर हम लोग देखें तो कैसे हम लोग कर सकते हैं, two into ten to the power minus seven I A L N one by R dash, I A L N one by R dash plus L N one by D तो है ही, into I B plus I C, I B plus I C है कि नहीं, L N one by D को कॉमन कर लिया हम लोग तो आई बी प्लस आई सी। मतलब यहाँ पे फ्लक्स लिंकेज ऑफ ए अगर देखें तो two into ten to the power minus seven, two into ten to the power minus seven, ये कितना रहेगा, I A into L N one by R dash तो रहेगा ही, minus I A into L N one by D हम लोग करते हैं, है ना, माइनस एल एन इंटू मतलब I A into L N one by D करते हैं हेनरी पर मीटर। अब अगर यहाँ पे समझ जाइए, अगर हम यहाँ पे लिखें I A is equal to two into ten to the power minus seven I A, आप इसको कैसे लिख सकते हैं, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, एल एन माइनस है तो प्लस, तो डी ऊपर चला जाएगा तो D by R dash henry per metre हो जाएगा यहाँ पे, है ना। तो अब अगर यहाँ पे देखें एल ए हम लोग को देखना, अगर ए का इंडक्टेंस हमको चाहिए तो यहाँ पे flux linkage by I A, और ये यहाँ पे कितना रहेगा, two into ten to the power minus seven L N D by R dash, और इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, हेनरी पर मीटर, है कि नहीं। तो इंडक्टेंस देखो इस केस में भी सेम ही आया जितना कि हम लोग देख चुके हैं अभी तक, ठीक है। तो ये याद रखना, गेट में एक बार इस पे क्वेश्चन पूछा हुआ है और एक बार किस पे, जो डबल सर्किट हम बताया ना, एक, एक बार उस पे पूछा हुआ है ना। तो मोस्टली जो क्वेश्चन आपसे पूछेगा वो इसी सब पे पूछेगा, इतने पे ही पूछेगा। अब आपसे हम एक चीज बताना चाह रहे हैं, कुछ कुछ चीज और भी देख लो। ट्रांसपोजिशन का नाम आप सुने होंगे, ठीक है, ट्रांसपोजिशन का। तो ये अगर देखें, ये अगर केस देखें थ्री फेज सिस्टम में, तो ये तो इक्विलेटरल स्पेसिंग है, तीनों कंडक्टर का एक दूसरे से डिस्टेंस सेम है। अगर डिस्टेंस अलग अलग हो जाए, है कि नहीं, अगर डिस्टेंस अलग अलग हो जाए तो तीनों का इंडक्टेंस अलग अलग हो जाएगा, है ना। इसमें अगर डिस्टेंस तीनों का सेम है तो इंडक्टेंस तीनों का सेम ही रहेगा, ठीक है, तीनों का इंडक्टेंस सेम ही रहेगा। लेकिन अगर इसमें सपोज करो, अगर आप सपोज करो यहाँ पे हम ऐसा कर दें, अगर हम ऐसा करते हैं ए यहाँ पे, बी यहाँ पे और सी यहाँ पे, तो क्या तीनों का इंडक्टेंस यहाँ पे सेम रहेगा? नहीं रहेगा। जो फ्लक्स लिंकेज वाला फॉर्मूला था ना, जो, जो हम बताए उस पर करके देखिएगा, फ्लक्स लिंकेज, अ, तीनों का सेम नहीं रहेगा और हेंस इंडक्टेंस तीनों का सेम नहीं रहेगा, लेकिन इसमें इक्विलेटरल स्पेसिंग में सेम रहेगा, है ना। लेकिन अगर आप बहुत बार देखते होंगे, बहुत बार आप देखते होंगे प्रैक्टिकली जो किया जाता है ना, प्रैक्टिकली क्या रहता है, प्रैक्टिकली क्या रहता है, जो ट्रांसमिशन लाइन ऐसा रहता है, एक फिर नीचे फिर तीसरे, बहुत बार ऐसा रहता है बहुत जगह। तो अगर मान लो ऐसा रहता ट्रांसपोजिशन, अभी हम आपको बता रहे हैं ट्रांसपोजिशन बताएँगे, यहां से आपको ट्रांसपोजिशन समझ में आएगा।
ट्रांसपोजिशन का मतलब क्या होता है यहाँ पे समझ में आएगा, है ना। तो अब अगर सपोज करो हमारे पास तीन कंडक्टर होता ऐसा, अगर ऐसा है, ठीक है, आप सपोज करिए ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो ए से बी का डिस्टेंस कुछ है, बी से सी का डिस्टेंस भी सपोज करो डी है, लेकिन ए से सी के बीच का डिस्टेंस तो अलग हो गया ना। तो जब डिस्टेंस अलग हो गया तो तीनों का इंडक्टेंस अलग-अलग आएगा, है ना। लेकिन तीनों का इंडक्टेंस अगर अलग-अलग आएगा, और आपको पता है कि ये थ्री फेज सिस्टम है, थ्री फेज सिस्टम है, थ्री फेज सिस्टम है, तो तीनों का इंडक्टेंस अगर अलग-अलग आएगा तो ये बैलेंस थोड़ी ना होगा, बैलेंस तो होगा नहीं है। जब बैलेंस नहीं होगा तो लोड पे जो वोल्टेज होगा वो अनबैलेंस्ड होगा, तो फॉल्ट नहीं होगा लेकिन फॉल्ट का आपको फील देगा, है कि नहीं। तो हम लोग ऐसा नहीं करेंगे, हम लोग कुछ ना कुछ यहाँ पे बुद्धि लगाएँगे, कुछ ना कुछ यहाँ पे हम लोग इंजीनियरिंग लगाएँगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे क्या होगा, जो देखो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सपोज करो इसका इंडक्टेंस हम क्या कर लें, यहाँ पे इंडक्टेंस हम कुछ कुछ वैल्यू ले लेते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसका इंडक्टेंस आप सपोज करो 15 मिली हेनरी है, इसका इंडक्टेंस सपोज करो आप 6 मिली हेनरी है, इसका इंडक्टेंस आप सपोज करो, अ, 9 मिली हेनरी है, ऐसा करके तीन में तीनों का इंडक्टेंस अलग अलग होगा, सपोज करो ऐसा है कुछ। तो इसमें इंडक्टेंस आपको अलग अलग दिख रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, बराबर डिस्टेंस पे, जैसे यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक है ना, ए सबसे ऊपर है, बी बीच में, सी नीचे है, तो इसको बराबर डिस्टेंस पे एक को ऊपर दूसरे को नीचे ऐसे करते हैं, ठीक है। तो मतलब हम क्या करते हैं, देखना हम जो अभी बता रहे हैं बहुत अच्छे से आपको देखने की जरूरत है, ठीक है, बहुत अच्छे से आपको देखने की जरूरत है। अब हम लोग इसको क्या करते हैं, ट्रांसपोजिशन क्या होता है वो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। बस एक मिनट आप रुक जाइए, करेक्ट है। फिर उसके बाद हम लोग क्या करें, इसको सबसे नीचे करते हैं और फिर यहाँ पे सबसे ऊपर करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद अगर देखें, उसके बाद एक मिनट, उसके बाद इसको क्या करते हैं, सबसे ऊपर करते हैं यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक, और फिर उसके बाद यहाँ से बीच में करते हैं, ठीक है, ऐसा है कुछ। तो ये जो चीज होता है ना, ये जो आप चीज देख रहे हो, इसको हम लोग ट्रांसपोजिशन बोलते हैं, ठीक है। इक्वल डिस्टेंस पे एक को नीचे फिर ऊपर, मतलब एक वायर को सबसे नीचे फिर दूसरे को, ऐसे करके हम लोग ट्रांसपोज करते हैं, ठीक है। इससे क्या फायदा होता है वो चीज हम आपको बता रहे हैं। अगर यहाँ पे 15 मिली हेनरी है तो इसका मतलब यहाँ पे इसका क्या है, ये 15 मिली हेनरी है ना, और ये भी 15 मिली हेनरी, सिमिलरली यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिक्स मिली हेनरी है, सिक्स मिली हेनरी, यहाँ पे भी सिक्स मिली हेनरी। सिमिलरली यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे nine milli henry, nine milli henry और फिर यहाँ पे नाइन मिली हेनरी, ठीक है। तो अगर आप देखें तो एल ए अगर देखें, एल ए एवरेज है ना, ए का एवरेज मतलब ए का इंडक्टेंस एवरेज, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, fifteen plus six plus nine divided by three हम लोग कर सकते हैं, तो ये कितना रहेगा, टेन मिली हेनरी, है कि नहीं। सिमिलरली एल बी एवरेज अगर हम लोग देखें तो एल बी एवरेज अगर हम लोग देखें तो एल बी एवरेज यहाँ पे कितना रहेगा, six L B average six plus nine plus यहाँ पे कितना है एल बी फिफ्टीन बाय थ्री, तो यहाँ पे कितना रहेगा ये टेन मिली हेनरी, यहाँ पे भी ten milli henry. Similarly L C average अगर देखें तो एल सी एवरेज भी कितना रहेगा, टेन मिली हेनरी ही रहेगा। कुल मिला के अगर हम ऐसा कुछ करते हैं ना, अगर हम देखो इसका तो बेसिकली पूरा डेरिवेशन है, पूरा डेरिवेशन है, हम बार बार बोल रहे हैं, लेकिन आपको क्रैश कोर्स में जरूरत उसकी नहीं है, गेट में डेरिवेशन पूछेगा भी नहीं। तो जो हम आपको बता रहे हैं मन में करना कि ये पूरा कंप्लीट है, करेक्ट है। तो अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हम ऐसा करने से हमको क्या फायदा मिल रहा है, पहला फायदा बंडल्ड कंडक्टर का जो है ना, हम सबसे अच्छा हमको ये लग रहा है कि आपको हम एग्जांपल से ही समझा दें, ठीक है। तो अब एक चीज नोटिस करना, इसमें क्या है, बहुत आसान तरीके से समझने की कोशिश करना आप लोग, ठीक है। देखो ऐसा है कि अभी तक जो आप इंडक्टेंस का फॉर्मूला देखें वो क्या है, two into ten to the power minus seven L N D by R dash solid conductor, correct है, ऐसा था, ये हेनरी पर मीटर था, है ना, हेनरी पर मीटर। अब अगर हम लोग देखें ये हेनरी पर मीटर था, अगर देखें तो आर डैश क्या था, आर डैश हम आपको क्या बताए थे थोड़ी देर पहले, जी एम आर था जो जहां तक internal flux is assumed to exist, और डी क्या था, दो कंडक्टर के बीच का डिस्टेंस है कि नहीं। तो इसको अगर आप देखो बंडल्ड कंडक्टर के लिए लिखे हम लोग तो इसको लिख सकते हैं L N G M D, geometrical mean distance, geometrical mean distance, G M D के जगह पे geometrical mean distance divided by G M R, geometrical mean radius, where up to where from the center internal flux is assumed to exist, ठीक है, हेनरी पर मीटर, है ना। तो इस चीज को आप लोग याद रखिएगा, इससे भी बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, करेक्ट है। तो अब यहां पे देखिए, बस एक चीज और, इसमें हम आपको एग्जांपल से समझा देंगे तो जीएमडी भी पता चल जाएगा, जीएमआर भी पता चल जाएगा, सब कुछ आप पता कर सकते हो यहाँ पे। तो इसको एक एग्जांपल से समझेंगे तो बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक है। फिर कोई भी क्वेश्चन आप कर सकते हैं जीएमडी, जीएमआर या इंडक्टेंस निकालने के लिए बंडलिंग ऑफ कंडक्टर में या बंडल्ड कंडक्टर में। तो देखो आप यहाँ पे एग्जांपल आप समझो कुछ इस टाइप का है ना, ये है एक, फिर ये, और फिर सपोज करो ये, ठीक है। आप सपोज करिए ये आर फेज है, ये वाई फेज है और ये बी फेज है। सिक्स फेज मत समझिएगा आप लोग, है ना, जैसे आर फेज में ही दो कंडक्टर है, करेक्ट है, एट सम डिस्टेंस, और इनका रेडियस आप सपोज करो, इनका रेडियस सपोज करो सेम है, सबका रेडियस आर ही है, सारे का रेडियस आर ही है, अलग-अलग भी हो सकता है लेकिन हम आर ही ले ले रहे हैं तो अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक है। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आप सपोज करिए डी है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी, इन दोनों के भी बीच का डिस्टेंस डी, इन दोनों के भी बीच का डिस्टेंस डी दिया रहेगा क्वेश्चन में, करेक्ट है। फिर उसके बाद एक चीज और भी आपको देखिए, आप एक चीज और भी कर लेना कि सपोज करो कि यहां से यहां तक जो डिस्टेंस है, यहां से यहां तक जो डिस्टेंस है ये है कैपिटल डी, फिर यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ये भी है, यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ये भी है कैपिटल डी, करेक्ट है। तो अब अगर हम लोगों को इंडक्टेंस बोले आर फेज का निकालो या वाई का या बी का या किसी का भी, तो कैसे निकालेंगे? जीएमडी जीएमआर हम लोग को पता करना होगा, है कि नहीं? तो समझो बहुत अच्छे से, अगर single phase two wire system था तो जो ये आर डैश है जिसका हमको इंडक्टेंस निकालना था उसका जी मतलब जो आर डैश था उसी का आर डैश था, ठीक है। तो अगर हमको जिसका यहाँ पे इंडक्टेंस निकालना होगा, सपोज करो आर का इंडक्टेंस निकालना है तो इसका जीएमआर हम लोग निकालेंगे, ज्योमेट्रिकल मीन रेडियस, ठीक है। तो GMR of R phase, GMR हम लोग देखते हैं जीएमआर आर फेज का, ठीक है, ये कैसे होगा आप देखना कैसे होना चाहिए। ये क्या है, आप ऐसे भी इसको मेंशन कर लो, ये ए कंडक्टर है, ये बी कंडक्टर है, ये सी कंडक्टर है, ये D, A B C D मत करो, वन टू थ्री करोगे तो अच्छा रहेगा। ये वन कंडक्टर, ये टू कंडक्टर, ये थ्री कंडक्टर, ये fourth conductor, this is fifth and this is sixth conductor, correct है। अब अगर आप देखेंगे G M R of R phase, तो आप कैसे करेंगे, हमारे पास दो कंडक्टर है, ठीक है, तो चार डिस्टेंस होगा। कैसे, देखो आप ये कंडक्टर आप यहां पे बना लो तो अच्छे से समझ में आएगा। ये आर फेज का है, ये है आर, ये भी आर, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी है कि नहीं। तो देखो आप आर फेज का इंडक्टेंस निकालना है तो जी एम आर आर का निकलेगा, ठीक है। कैसे निकालते हैं ये देखिए, ये वन कंडक्टर और टू कंडक्टर, तो जी एम आर जो आप निकालोगे ना, तो जी एम आर सिंपली क्या हो जाएगा, वन कंडक्टर से वन कंडक्टर के बीच की दूरी, खुद से खुद के खुद की दूरी डी वन वन, फिर वन से दूसरे के बीच की दूरी तो डी वन टू, फिर दूसरे से दूसरे के बीच की दूरी तो D D D two two, जो आर डैश होता है ना, खुद से खुद की दूरी है ना, फिर दूसरे से पहले की दूरी तो डी टू वन है ना। और जी एम आर यूनिट क्या, लेंथ का यूनिट, तो अगर ये चार है तो to the power one by four, ये जी एम आर आ जाएगा। कहीं पे भी कैसा भी रहेगा तो ऐसे ही करेंगे हम लोग, जी एम आर निकालेंगे, ठीक है। तो अगर हम इस केस में जी एम आर देखें तो इस केस में जी एम आर कितना होना चाहिए, आर डैश D one one is, जैसे D one one equal to D two two equal to D three three equal to D four four और ऐसे जो भी है, दिस इज आर डैश, ठीक है, R dash point seven seven eight eight, correct है। तो R dash into D one two कितना है, D distance, D two two क्या है, आर डैश, और डी टू वन क्या है, डी टू वन है D to the power one by four, है कि नहीं। तो फिर अब यहाँ पे कितना होना चाहिए, जी एम आर यहाँ पे कितना होना चाहिए, आर डैश, देखो यहाँ पे R dash square D square to the power one by four, R dash square D square to the power one by four, तो ये स्क्वायर से कैंसिल होकर वन बाय टू आ जाएगा। तो जी एम आर ऑफ ए यहाँ पे यही रहा, जी एम आर ऑफ मतलब आर फेज जो है ये यहाँ पे यही रहा, है कि नहीं। इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बहुत सिंपल चीज है। आप देखना गेट में भी क्वेश्चन इस पे पूछा है तो वो क्वेश्चन करिएगा, ठीक है। यहाँ पे तो हम डिस्टेंस ये सब दे दिए ना, तो कहीं कहीं ऐसा हो सकता है कि ये डिस्टेंस आपको कैलकुलेट करना पड़े, ठीक है। तो वो कोई यूनिट मतलब जैसे कहीं पे 20 सेंटीमीटर है, 8 मीटर है, 6 मीटर है, तो एड वेड करके तो ये सब कैलकुलेट कर ही सकते हैं डिस्टेंस कहीं पे अगर वैसा रहे तो। तो ये समझ में आ गया जी एम आर। सिमिलरली अगर इसी में मान लो ऐसा रहता, ये तो टू कंडक्टर का सिस्टम था ना, अगर ऐसा रहता तो जीएमआर कैसे निकालते? अगर सोचो आप, अगर ऐसा रहता तो जीएमआर हम लोग कैसे निकालते? अगर ऐसा रहता तो जीएमआर हम लोग कैसे निकालते? अगर मान लो ये वन कंडक्टर, ये टू कंडक्टर, ये थ्री कंडक्टर, सारे का रेडियस आर और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डी। तो अब यहाँ पे जीएमआर हम लोग कैसे निकालते हैं? तो इसके यहाँ पे जीएमआर कैसे निकालते हैं? तो जीएमआर देखो यहाँ पे डायरेक्ट हम कर रहे हैं, खुद से वन से वन की दूरी तो आर डैश, वन से टू की दूरी तो डी, वन से थ्री की दूरी तो डी, है ना। सिमिलरली सेकेंड, टू से टू की दूरी आर डैश, टू से वन की दूरी डी और फिर टू से थ्री की दूरी डी। सिमिलरली थर्ड कंडक्टर के लिए R dash D into D, है ना, to the power one by nine, क्योंकि यूनिट तो मीटर में ही चाहिए, लेंथ का ही चाहिए, तो वन बाय नाइन करेंगे टू दी पावर तभी तो आएगा ना। तो ये समझ में आ गया, ऐसे ही करना यार, यही है, कितना सिंपल है। जीएमआर समझ, समझ में आ गया, गेट में आएगा इस टाइप का क्वेश्चन। अब देखिए आप, अब देखिए आप, अब हम आपको क्या बताना चाह रहे हैं, अब हम लोग जीएमआर आ गया, जीएमआर याद रखिएगा आप लोग, जीएमआर इसका ये आया। सिमिलरली कैसा तीन कंडक्टर का देख चुके हैं, मतलब बंडलिंग तीन का हम लोग देख चुके हैं, चार रहता तो चार का भी वैसे ही करते, कुछ भी रहता वैसे ही करते। अब हम लोगों को जीएमडी देखना चाहिए, ठीक है, ज्योमेट्रिकल मीन डिस्टेंस। अब हम लोगों को geometrical mean distance, geometrical mean distance, geometrical mean distance, अब हम लोग क्या देखेंगे, ज्योमेट्रिकल, अब हम लोग देखेंगे ज्योमेट्रिकल मीन डिस्टेंस जीएमडी।
ज्योमेट्रिकल मीन डिस्टेंस, ठीक है। तो ज्योमेट्रिकल मीन डिस्टेंस यहाँ पे क्या होगा, आ, ये चीज भी आपको समझना चाहिए। क्या होगा यहाँ पे देखो, स्टेप समझना, डी आर वाई है ना, डी आर वाई आया है कि नहीं, इनटू डी वाई बी, वाई से बी के बीच की दूरी है ना, इनटू डी बी आर है ना। याद रखना कैसे कर रहे हैं हम, डी आर वाई, फिर उसके बाद डी वाई बी, उसके बाद डी बी आर, तीनों का आपस में डिस्टेंस है ना। और क्योंकि तीन डिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन है और ये सब यूनिट कितने में, कितने का आता है, ये, ये सब यूनिट क्या आता है, ये सब मतलब जो जी एम डी है, जी एम डी यहाँ पे देखे जैसे डी बाय आर, ये तो मीटर में होना चाहिए ना, तो यूनिट अगर यहाँ पे तीन को मल्टीप्लाई किया तो divided by one by three करेंगे तो ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब डी आर वाई में भी लोचा है। अब डी आर वाई हम लोग ये समझ में आ गया कैसे हम कर रहे हैं, तीन, अगर तीन फेज है तो तीनों फेज को आपस में डिस्टेंस मल्टीप्लाई करेंगे एक दूसरे से और to the power one by three हम लोग कर लेंगे, करेक्ट है। अब अगर हम लोगों को डी आर वाई देखना है तो डी आर वाई यहां पे कितना होना चाहिए, तो देखो ये क्या है, आर से वाई के बीच की दूरी, ठीक है। तो इधर भी दो कंडक्टर, इधर भी दो कंडक्टर, तो कैसे लेंगे भाई, तो ये ऐसे लेंगे, वन से थ्री के बीच की दूरी तो डी वन थ्री, फिर वन से फोर के बीच की दूरी तो डी वन फोर, फिर टू से थ्री के बीच की दूरी तो डी टू थ्री, और फिर टू से फोर के बीच की दूरी तो डी टू फोर, क्योंकि फोर है तो to the power one by four, ये आ गया D R Y. Similarly D Y B यहां पे क्या होगा, तो डी वाई बी भी अब यहां पे देखिए, तो डी वाई बी यहां पे क्या होना चाहिए, तो डी वाई बी अगर हम लोग यहां पे देखें तो डी थ्री से फाइव की दूरी, इससे इसके बीच की दूरी into D four five, four से फाइव के बीच की दूरी, खैर डी थ्री सिक्स और D three sorry D four six, ठीक है, to the power one by four, है ना। ये समझ में आ रहा है ये सब चीज कैसे कर रहे हैं हम, है ना। डी आर वाई कैसे निकाले, किसी भी केस में आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। ये डी आर वाई आ गया, डी वाई बी आ गया, और फिर उसके बाद डी बी आर अगर हम लोग करें तो डी बी आर यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो डी बी आर यहाँ पे क्या होना चाहिए, डी बी आर यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो वन से फाइव की दूरी, ठीक है, तो डी वन फाइव, फिर वन से सिक्स की दूरी तो डी वन सिक्स, फिर टू से फाइव की दूरी तो डी टू फाइव, फिर टू से सिक्स की दूरी तो D two six, one by four. तो हमारे पास क्या क्या आ गया, हमारे पास सब आ गया, डी आर वाई भी आ गया, डी वाई बी भी आ गया, डी बी आर भी आ गया। हम आपको ये जो है ना डी और स्मॉल डी और आर के फॉर्म में बताएं, और कोई न्यूमेरिकल वैल्यू होगा तो आप सिमिलरली कर लेंगे, है ना। इस पे जब हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो और भी अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो जब D R Y, D Y B, D B R आ गया यहाँ पे, तो इसका मतलब जी एम डी हम कैसे निकालेंगे, G M D geometrical mean distance अब यहाँ पे कितना होगा, जस्ट जैसा कि ये फॉर्मूला हम लिख चुके हैं, तो D R Y D Y B into D B R to the power one by three अगर हम लोग करें तो ये आ जाएगा, जी एम डी आ गया, तो जी एम डी आ जाएगा, जी एम डी आ चुका है, जी एम आर आ चुका है, तो two into ten to the power minus seven L N G M D by G M R henry per metre, correct. समझ गए ये चीज। तो इस पे जब हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। हम जस्ट एक केस स्टडी लेके हम आपको बता दिए जिससे आपको आइडिया लग जाए, है ना, कैसे निकालते हैं हम लोग। तो जीएमडी मतलब दो अलग-अलग के बीच की दूरी और जीएमआर मतलब सेल्फ, ठीक है, सेल्फ जीएमआर को हम लोग सेल्फ जीएमडी भी बोलते हैं बहुत बार, करेक्ट है। तो ऐसे ये सब चीज स्टेप याद रखिएगा। इंडक्टेंस बहुत सिंपल ही केस था, इसी में से क्वेश्चन आएगा, कोई भी क्वेश्चन आएगा तो, तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा ये सब चीज। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.